चलिए सर, यस, लेट ज्वाइनिंग का नहीं है, लेट नहीं, क्योंकि एप्लीकेशन सर्वर में एरर आया तो मैं यहाँ पे खाली था तो मैंने रिकॉर्ड तो कर लिया एक क्वेश्चन, बाकी दूसरे क्वेश्चन से आप ज्वाइन हो गए हो और कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपका, वो इंस्टेंट अभी अपलोड हो जाएगा और मैं साथ के साथ अभी अपलोड लगा दूंगा, थोड़ा सा टाइम लेके इंस्टेंट मिल जाएगा आपको जो हमने करा है, ठीक है, कोई आपका नुकसान नहीं होने वाला, इसको मैंने रिकॉर्ड कर लिया है। चलिए एक क्वेश्चन आपकी किताब का है, इलिस्ट्रेशन नंबर टू, और ये क्वेश्चन जो लिया गया है ये जे आर मोंगा के बुक से लिया गया है, मैं एक्स्ट्रा क्वेश्चन कुछ भी नहीं ले रहा अभी इसमें फिलहाल। कहता है Vanshika limited has a department ABC, the following information supply the department. कहता है कि सर ए डिपार्टमेंट है, बी डिपार्टमेंट है और सी डिपार्टमेंट है। कहा गया परचेज इसने एक हजार यूनिट किए, इसने दस हजार, इसने दो ह-, दो बीस हजार, इसने, मुद्दे की बात है ये यूनिट है नॉट रुपीस। तो मैं पहले तीनों डिपार्टमेंट बना लेता हूं। तो बड़ा छोटा सा क्वेश्चन होगा, वर्किंग नोट थोड़ा बड़ा हो जाएगा इसमें बेशक। और इस सवाल में सिर्फ और सिर्फ ट्रेडिंग अकाउंट, हालांकि हमने तो इससे एडवांस क्वेश्चन भी कर लिया है, लेकिन बुक के तो सारे क्वेश्चन कराने ही हैं। दो, तीन, चार, चलिए ए है, बी है और सी और टोटल, ठीक है, ए, बी और सी और टोटल, करेक्ट। चलिए अब सवाल को हम अच्छे से पढ़ेंगे और सॉल्व करते जाएंगे। कहता है कि सेल्स इन यूनिट, तो ये भी सेल्स यूनिट में है और सेलिंग प्राइस दे दिया आपको, तो मैं यहां सेल्स तो बड़े आसानी से लिख सकता हूं, है ना, सेल्स तो लिख सकता हूं बाय सेल्स। तो सेल्स कैसे निकालेंगे, दस हजार चार सौ को हम इक्कीस से मल्टीप्लाई कर देंगे, दस हजार चार सौ को इक्कीस से मल्टीप्लाई कर देंगे, दैट इज आ जाएगा इक्कीस एटी फोर हंड्रेड। इसके बाद उन्नीस छह सौ को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे सर, बाईस से, आ गया तिरतालीस बारह सौ। उसके बाद तीस छह सौ को किससे मल्टीप्लाई करें? चौबीस से। सात लाख चौवालीस हजार, सॉरी सात लाख चौंतीस हजार, सात चौंतीस चार सौ प्लस तिरतालीस बारह सौ, two one eight four double zero. तो ये आ गया तेरह लाख चौरासी हजार। आगे कहता है सवाल में स्टॉक एट द एंड। अब सर ये भी क्या है हमारा, सर ये भी बड़ी समस्या है, बाय क्लोजिंग स्टॉक, ये भी किस में दे रखा है, यूनिट में। अब आप मुझे बताइए क्लोजिंग स्टॉक जो होता है, क्लोजिंग स्टॉक जो होता है सर डेप्रीशिएशन का रिवैल्यूएशन नहीं कराया क्या आपने? नहीं करा दिया है, आप एक बार देखना, लाइव क्लास में ही कराया है। मैं आज सारा कंटेंट अरेंज करा देता हूं, ठीक है ना। रिवैल्यूएशन वाला स्पेशली क्वेश्चन किया था फुल कॉन्सेप्ट के साथ। देखिए क्लोजिंग स्टॉक, आप मुझे एक ना अभी इस पे ध्यान दीजिए, आपके जितने भी डाउट होंगे आपका हैंड रेज करिएगा, मैं सभी का आंसर दूंगा आपका। तो क्लोजिंग स्टॉक मान लेते हैं एक प्राइस, एक गुड्स है दस रुपए का, मैं बारह रुपए में बेच देता हूं और ये सामान मेरा बिका ही नहीं, तो मैं क्लोजिंग स्टॉक में जो दिखाऊंगा वो कितने रुपए का दिखाऊंगा, मैं दस रुपए का दिखाऊंगा या बारह रुपए का दिखाऊंगा? तो जवाब है दस रुपए का, क्योंकि A S two accounting standard two कहता है मार्केट प्राइस यानी जितने का बेचते हो और जितने का खरीदा है, दोनों में से कौन सा लेना है वैल्यू हमें, कम वाला। फाइनल अकाउंट में करा था ना, विच एवर इज लोअर, तो वो लेके चलना है आपको, समझ रहे हो बात को। तो अब हमारा जो क्लोजिंग स्टॉक है वो क्लोजिंग स्टॉक यहाँ पे मेरे वाले सवाल में आप बताओ क्लोजिंग स्टॉक का यूनिट दे रखा है, तो मैं इसका रेट कौन से वाला लूंगा, परचेज वाला रेट लूंगा या सेल वाला रेट लूंगा? परचेज वाला लेंगे, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि सेल वाला ऑब्वियस है हमेशा क्या होगा ज्यादा, और परचेज वाला क्या होगा। अब हमें क्लोजिंग स्टॉक का हर किसी का क्या गिवन है सर, हर किसी का क्या गिवन है, यूनिट, तो इसके लिए हमें रेट भी निकालना पड़ेगा, और परचेज वाले का भी क्या गिवन है, इसका भी रेट निकालना पड़ेगा। यानी हमें परचेज का यूनिट का रेट पता चल जाए तो हमारी बात बन जाएगी, ठीक है। इसने कह दिया भैया मैंने टोटल परचेज इतने का किया है, तो परचेज यूनिट निकालना तो मुश्किल हो गया। इसने बोला कि जितना भी परचेज किया है ना आपने, मैं यहां पे लिख देता हूं टू परचेज, इसने कहा जितना भी परचेज किया है ना वो 959 का है, तो लेकिन हमें तो हर डिपार्टमेंट का अलग अलग रेट से खरीदा होगा ना परचेज, क्योंकि हर डिपार्टमेंट का अलग अलग रेट सेल का भी है। तो ऐसे सिचुएशन में नीचे क्या कहता है, you are required prepare departmental trading और Vanshika limited assume that the percentage of gross profit turnover ratio same in each, each cases. कहता है जो जीपी निकलेगा ना प्रॉफिट हर केस में सेम रहेगा। तो हम एक काम कर लेते हैं, प्रॉफिट का रेशो निकाल लेते हैं जिससे बात बन सकता है। सर प्रॉफिट का रेशो निकालने से कैसे बात बन सकता है वो देखते हैं। प्रॉफिट का रेशो क्या होता है, जीपी का रेशो निकलता है हमारा, क्या जीपी रेशो निकलता कैसे है हमारा? अगर हमें क्या पता चल जाए सर, अगर हमें पता चल जाए प्रॉफिट और उसको डिवाइड किससे कर दे सर, सेल से, और गुणा किससे कर दे, हंड्रेड से, तो एक परसेंटेज पता चलता है। ये आपने बारहवीं क्लास में भी पढ़ा हुआ है जीपी रेशो, ठीक है ना। अब सर हमें प्रॉफिट कैसे पता चलेगा? प्रॉफिट बताने का तरीका होता है कि सर अगर आपको पता चल जाए सेल्स, और सेल्स में से अगर आप माइनस कर दो परचेज यानी टोटल कॉस्ट, सामान इतने का बेचा और इतने का खरीदा, बीच का डिफरेंस क्या मानेंगे हम, प्रॉफिट। तो अब हमारे पास जो सेल्स वैल्यू है वो तेरह लाख चौरासी हजार है और परचेज वैल्यू जो है हमारे पास नाइन फिफ्टी नाइन है। इट मीन्स मुझे प्रॉफिट यहां से पता चल जाएगा। और तेरह लाख चौरासी हजार और नाइन फिफ्टी नाइन तो बयालीस पांच हजार कितने आ गए हमारे, चार लाख पच्चीस हजार। तो मैं यहां लिख लेता हूं कि सर मैंने प्रॉफिट जो कमाया ना वो चार लाख पच्चीस हजार कमाया, और जो मेरा सेल्स था दैट इज हमारा था तेरह लाख चौरासी हजार। अब देखते हैं चार लाख पच्चीस हजार और डिवाइडेड बाय तेरह लाख चौरासी हजार और इनटू में हंड्रेड कर दें अगर हम, तेरह लाख चौरासी हजार, चार लाख पच्चीस हजार डिवाइडेड बाय तेरह लाख चौरासी हजार डिवाइडेड में, तो ये अप्रोक्स आ रहा है हमारा थर्टी परसेंट। हमने प्रॉफिट एक बार चेक कर लीजिएगा, कहीं गलत निकाल दिया हो तो दिक्कत हो जाएगा। तेरह लाख चौरासी हजार माइनस नाइन फिफ्टी नाइन ही है ना, नाइन फिफ्टी नाइन, चार पच्चीस डिवाइडेड बाय, हाँ बताइए,
सारा थोड़ी
सारा नहीं बेचा है तो अगर सारा इसमें से जो भी है क्लोजिंग स्टॉक तो हटाएंगे ना, तो हमारा सेलिंग वैल्यू तो ये है ना अप्रॉक्स। आप कह रहे हो सर सारा यूनिट नहीं बेचा है, यूनिट नहीं बेचा, लेकिन हमारे पास सेल्स तो ये क्लोजिंग यूनिट कितना पड़ा है हमारे पास, ये क्या है हमारे पास? लेकिन अगर जीपी रेशो हम निकालते हैं, अब हमारा परचेज कितने यूनिट किए थे हमने, अब देखिए ध्यान दीजिए, परचेज कितने यूनिट किए थे? दस हजार। और हमारा एक चीज और निकालना है, यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक का भी यूनिट निकाल देता हूँ, कंफ्यूजन ना हो। मैं इसको और थोड़ा डिटेल में लेके चलता हूँ, वो वाला तो सही करा है, उसमें कोई गड़बड़ी नहीं है, ऐसा मत सोचिएगा। हमारा बेसिकली क्या होता है, sales is equal to, sales is equal to, मैं यूनिट की बात कर रहा हूं आपसे, sales is equal to sales unit की बात कर रहा हूं, ओपनिंग स्टॉक का यूनिट प्लस परचेज का यूनिट माइनस क्लोजिंग स्टॉक का यूनिट। तो सेल कितने यूनिट है पहले वाले का? दस हजार चार सौ ए डिपार्टमेंट का, और हमारा ओपनिंग स्टॉक क्या है? एक्स है, परचेज कितना है? दस हजार है, क्लोजिंग स्टॉक कितना है? आठ सौ है। तो अगर इसको सॉल्व करें तो क्या एक्स की वैल्यू निकाल पाएंगे हम? अगर हम माइनस कर दें इसमें से नाइन्टी टू हंड्रेड, यानी सर दस चार सौ और माइनस में नाइन्टी टू हंड्रेड, तो क्या आया बताओ भाई? कैलकुलेटर तो हाथ में रखा करो ना। दस चार सौ माइनस में, इसका मतलब सर बारह सौ जो रहा होगा दैट इज ओपनिंग स्टॉक रहा होगा, ठीक है, ए डिपार्टमेंट का। यानी सर बी डिपार्टमेंट का भी कुछ ना कुछ ओपनिंग स्टॉक होगा। तो बी डिपार्टमेंट का अल्टीमेटली हम क्या कर रहे हैं, अगर मैं इस फॉर्मूले को सॉल्व करूं तो ओपनिंग स्टॉक इधर माइनस में आ जाएगा और ये किधर चला जाएगा माइनस में, तो माइनस, या फिर ऐसे ही कर लेते हैं, बी का भी बताओ, बी का क्या आएगा, ओपनिंग स्टॉक हमें पता नहीं, एक्स प्लस में परचेज कितना है बी डिपार्टमेंट बीस है ना, और यहां आ जाएगा उन्नीस छः सौ, और क्लोजिंग स्टॉक कितना है बारह सौ, तो बीस हजार माइनस में बारह सौ और माइनस उन्नीस छः सौ, ये आठ सौ आ गया। कितने आ गए? आठ सौ। ये बी डिपार्टमेंट हो गया। चिंता मत करिए, जब तक ये समझ में नहीं आएगा ना हम इस पे आगे बढ़ने वाले हैं नहीं सवाल में। ए हो गया, ये कौन हो गया? बी। ऐसे ही किस पे निकाल लेंगे हम? सी पे। तो सी पे अगर निकालते हैं हम तो सी का हमारा कितना है सर सेल्स? तीस हजार छः सौ is equal to X plus में तीस हजार माइनस में चौदह सौ, तीस छः सौ माइनस में तीस हजार माइनस चौदह सौ, आठ सौ आ गया ये भी।
ये भी 800 आ गया, है ना? चेक करते जाइएगा, ये भी कितना आ गया सर, 800 आ गया। मैं यहाँ पे अभी कुछ भी नहीं लिख रहा। सबसे पहले मैं इसको भी मिटा दे, ये वाला तो चलो इसको भी मिटा देते हैं, ठीक है। हमने क्या करा, सबका ओपनिंग स्टॉक का यूनिट निकाल लिया। इसका ओपनिंग स्टॉक है, इसका ओपनिंग स्टॉक है, इसका ये ओपनिंग स्टॉक है, क्लोजिंग स्टॉक का यूनिट गिवन है। तो हमें ये पता करना है कि भैया हमने बेचा तो है कुछ, और बेचने का यूनिट भी गिवन है। हमें ओपनिंग स्टॉक का क्या, अगर हमें परचेज कितने का कर रहे हैं रेट पता चल गया तो सारी बातें हमें वन बाय वन पता चल जाएगा। तो सबसे पहले हम अगर देखा जाए तो कहता है कि जो हमारा परसेंटेज है टर्नओवर का, टर्नओवर का परसेंटेज कितना है वो टोटल मिला के देखा जाए तो सेम है। क्या मैं एक बार फिर से इसको कर दूं दोबारा अगर कंफ्यूजन हो रहा है तो? हाँ, किसका कितने हैं? 2000 है। चलिए ठीक है, पहले यहां तक, पहले आप सबसे पहले आप ये डिटरमाइन करिए क्वेश्चन समझ में आ रहा है क्या है। हमें निकालना है जीपी। मैं दोबारा मिटा के करूंगा, चिंता मत करो, मैं पूरा मिटा के फ्रेश कर दूंगा ताकि कॉन्सेप्ट तो समझ में आए एटलीस्ट। हमें क्या निकालना है और जीपी के लिए क्या चाहिए, ओपनिंग स्टॉक चाहिए, परचेज चाहिए, अगर कोई डायरेक्ट एक्सपेंस है तो वो लिख देंगे, सवाल में कहीं भी डायरेक्ट एक्सपेंस नहीं है, और सेल्स और क्लोजिंग स्टॉक जो भी डिफरेंस आएगा जीपी, यही निकलता है जीपी। तो अब जीपी को मैं दोबारा करना चाहूंगा, मैं मिटा देता हूं, कुछ बच्चों को जैसे माइंड में मुझे लग रहा है कि कंफ्यूजन होगा, तो जब तक आपको समझ में नहीं आएगा ना हम क्वेश्चन पे आगे नहीं बढ़ेंगे, क्योंकि बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आपका स्ट्रांग होगा ना तो एग्जाम के सवाल आप कर पाएंगे। चलिए मैं ये चीजें नहीं मिटा रहा, अब सवाल, सवाल सामने है। परचेज, मैंने परचेज लिख लिया लेकिन अमाउंट नहीं फिल कर पा रहा हूं मैं यहां पे, क्योंकि मुझे हर यूनिट का रेट नहीं पता, लेकिन सवाल में टोटल परचेज जरूर दे रहा है, तो टोटल परचेज की जगह पे मैंने टोटल कॉलम में लिख दिया। पहले यहां पे कोई डाउट। इसके बाद सेल में हमें हर डिपार्टमेंट का यूनिट का रेट पता है, तो सबको मल्टीप्लाई करके हम सेल्स निकाल पा रहे हैं, तो मैंने सबको मल्टीप्लाई करके सेल कर लिया और ये भी टोटल हो गया। यहां तक क्लियर है। अब क्लोजिंग स्टॉक के लिए इन्होंने यूनिट दे दिया, तो मुझे अगर परचेज का रेट पता चल जाए तो इन सबको मल्टीप्लाई करके मैं क्लोजिंग भी निकाल लूंगा, ओपनिंग भी। यानी ये क्वेश्चन जो फंसा हुआ है सिर्फ एक की वजह से फंसा हुआ है कि हमने जो सामान खरीद रहे हैं उसका रेट क्या है। अगर उसका रेट पता चल जाए तो परचेज भी निकल जाएगा, ओपनिंग स्टॉक का भी वही रेट रहा होगा और क्लोजिंग स्टॉक का भी वही रेट रहा होगा, फिर तो जीपी आराम से फाइंड कर सकते हैं। इसने कहा कि जो भी परचेज का होगा वो जीपी रेशो पे डिपेंड करेगा, यानी अगर सेलिंग प्राइस आपका 20 है और जीपी रेशो मान लेते हैं 30 निकल गया, तो इसका 30% कितना होगा, 6। तो मैं ऐसे परचेज का रेट निकाल पाऊंगा। मेरा ये उद्देश्य है यहां पे, पहले ये समझिए आप।
यानी आपको मान लो सेलिंग प्राइस दे दिया कि बीस रुपए है और आपको जीपी पता चल गया कि थर्टी परसेंट है, तो आप तो समझ गए जी कि बीस का बेच रहे हैं और इस पे प्रॉफिट तीस परसेंट कमा रहे हैं, तो तीस परसेंट इसका कितना होता है, छह। तो इसका मतलब हमने खरीदा कितने का होगा, चौदह। तो हम कैसे परचेज का वैल्यू निकालेंगे ये समझ पा रहे हो आप? यानी सर हमें जीपी रेशो चाहिए, और जीपी रेशो का फॉर्मूला क्या होता है, जीपीआर होता है हमारा profit divided by sales into में हंड्रेड। सर लेकिन प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है, profit is equal to sales minus में सीओजीएस कह लो आप, कॉस्ट ऑफ, ये आपने बारहवीं क्लास में रेशो में पढ़ा हुआ है, और हालांकि यही होता है, या तो आप परचेज बोल लो या सीओजीएस बोल लो। अब सेल्स वैल्यू हमें पता है टोटल, क्योंकि हम हर किसी का जीपी रेशो नहीं निकालेंगे, बोला आप कंबाइन करके निकालिए और सबका जीपी रेशो क्या रहेगा, सेम रहेगा। सवाल ने ये बोल दिया है, तो हमें सेल्स पता है, अब सीओजीएस निकालना है। अब सीओजीएस में हमें आपको पता है कि टोटल परचेज जो था वो कितना था हमारा, नौ हजार था। आप जैसे कि अभी कुछ कॉन्ट्राडिक्ट आया कि सर इनका सेल वैल्यू निकाल लो, तो मैं एक काम करता हूं, मैं एक काम करता हूं कि मैं ना ये जितने यूनिट परचेज है, यानी इसी का परचेज का ये प्राइस होगा, इसी का परचेज का ये प्राइस होगा, इसी का परचेज का ये प्राइस होगा, इन तीनों का परचेज है सेम। मैं सेल्स का वैल्यू निकालता हूं, चलिए। तो सेल्स का ए का, बी का और सी का, तो सेल्स मान लेते हैं दस दस हजार पे है, तो सेल्स मैं दस हजार ही ले लेता हूं, बीस हजार ही ले लेता हूं और तीस हजार ही ले लेता हूं। कि मान लो कि दस हजार यूनिट को, क्योंकि जितना यूनिट परचेज और जितने यूनिट सेल्स, बीच का डिफरेंस प्रॉफिट हो जाएगा। तो अब इसका सेलिंग प्राइस क्या है पर यूनिट, इसका इक्कीस है, इसका बाईस है और इसका चौबीस है। तो अगर मैं इनको मल्टीप्लाई कर दूं तो ये क्या आ जाएगा हमारा दो दस, ये क्या आ जाएगा हमारा चार चालीस, ये क्या आ जाएगा हमारा अड़तालीस बहत्तर। तो अगर मैं आपसे पूछूं क्या आप टोटल बता पाओगे इसका, टोटल सेल्स बता पाओगे आप इसका, दो दस यानी तेरह सत्तर। पहले जितने बच्चे लाइव है चाहे ऑफलाइन में, ये बात समझो, समझ रहे हो ये, यानी ये सेल्स भी उसी के अकॉर्डिंग मैंने कन्वर्ट करके लिख लिया है जितना परचेज किया है।
क्योंकि सेल्स का यूनिट सेम, परचेज का यूनिट सेम, दोनों के बीच का डिफरेंस प्रॉफिट और जीपी रेशियो आराम से निकल जाएगा। अगर मैं आपसे कहूं कि मेरा जो सेल्स है वो 100 यूनिट बेचा है तीन सौ रुपए का और जो परचेज है वो 50 यूनिट है दो सौ रुपए का, तो यहाँ जीपी निकालना थोड़ा सा गलत है, क्योंकि हमें सेल्स बेचा है 300 यूनिट और परचेज भी किया है 300 यूनिट, सेल्स का टोटल अमाउंट परचेज का टोटल अमाउंट, अब डिफरेंस निकालेंगे तो हमारा एक्चुअल जीपी निकल पाएगा। ठीक है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे चलो ये कर लिया। पहले यहाँ तक बताओ कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। अब बड़ी सीधी सी बात है, टोटल परचेज भी पता है हमें, purchase total five nine, sorry कितना है परचेज टोटल, तो मैं इसको थोड़ा और साफ साफ यहां ना लिख के मैं यहां पे टोटल सेल लिख देता हूं। टोटल सेल कितने हैं, तेरह लाख, क्या आ रहा था ये, सत्तर हजार, तेरह लाख। और जो मैं पहले ये ले रहा था ना थर्टीन एटी फोर, ये टोटल था, उसको मैंने चेंज कर दिया, उसको भूल जाइए, मैं दोबारा कर रहा था। ठीक है, परचेज जो है कितना है नाइन फिफ्टी, तो अब आप जीपी बता दीजिए, चार लाख। अब सेल्स में फॉर्मूला लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते? लगा सकते हैं। चार लाख डिवाइडेड बाय कितने, तेरह लाख इंटू में तीस परसेंट। मैंने एग्जाम्पल में तीस परसेंट ही लिया था, अब तीस परसेंट है। अब you know very well कि सर ये जो सेलिंग प्राइस है ना, इसमें तीस परसेंट का मुनाफा जुड़ा हुआ है, इसमें भी तीस परसेंट का मुनाफा जुड़ा हुआ है, इसमें भी तीस परसेंट का मुनाफा जुड़ा हुआ है, हर किसी में। तो हम क्या कर सकते हैं सर, जिस जिसमें तीस परसेंट का मुनाफा जुड़ा हुआ है ना, इसको हम आराम से सेलिंग प्राइस निकाल सकते हैं सर। कैसे? इसमें से माइनस कर देंगे अगर हम ना थर्टी परसेंट, तो इसमें से माइनस करिए थर्टी परसेंट, तो वो प्राइस आएगा जो कि परचेज है। इक्कीस का थर्टी परसेंट निकाल के माइनस है चौदह रुपये सत्तर पैसे, और यहां से भी माइनस कितना कर दे थर्टी परसेंट, तो बाईस का तीस परसेंट ना, तो ये पंद्रह रुपये चालीस पैसे। यहां पे भी माइनस कर दे तीस परसेंट, तो चौबीस का थर्टी परसेंट, सोलह रुपये अस्सी पैसे। अब मेरा काम आसान हो गया। अब मैं क्या यहां पे परचेज के वैल्यू जो भी होगा यूनिट को हर बार मल्टीप्लाई कर दूंगा उसके परचेज के यूनिट के हिसाब से। तो यूनिट वन का ओपनिंग स्टॉक, अभी ओपनिंग स्टॉक हमने निकाला नहीं है, अब ओपनिंग स्टॉक भी निकालना पड़ेगा। ओपनिंग स्टॉक नेक्स्ट पेज पे निकाल ले ओपनिंग स्टॉक। चलिए, हमारा होता क्या है, सेल्स यूनिट, सेल्स यूनिट जो सेल्स होगा वो ओपनिंग स्टॉक प्लस में परचेज माइनस में क्लोजिंग स्टॉक होता है। ये यूनिट के टर्म्स में चल रहा है, ठीक है। अब सर अगर हमें ओपनिंग चाहिए तो इसको इधर कर देंगे, तो opening stock is equal to ये माइनस में हो जाएगा, इधर जाएगा तो, समझ रहे हो, ठीक है। और इधर सेल्स हो जाएगा माइनस का, और इसमें से क्या रहेगा, plus purchase minus closing stock, यही रहेगा। मैं प्रॉपर देखो कुछ बच्चे हैं जिनको समझ में मतलब कि आ, अगर देखा जाए तो जिन्होंने पहले पढ़ा ही नहीं है तो उनके लिए मैं बोल रहा हूँ कि इसको उठा के ले जाएंगे, इधर प्लस का सिंबल होता है तो इधर माइनस का, इसको उठा के ले जाएंगे प्लस का सिंबल होता है माइनस का। अल्टीमेटली माइनस से माइनस हम कट कर सकते हैं। फाइनली देखा जाए तो माइनस से माइनस कट करके लिख सकते हैं। अभी फिलहाल मैं ओपनिंग स्टॉक की वैल्यू निकालूं तो वो माइनस से माइनस क्या हो जाएगा, ये कैंसिल कर दिया हमने, ठीक है, वो पूरा कैंसिल हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा सेल्स, रुकिए एक मिनट, इसका जो फॉर्मूला जो निकल के आएगा ना वो निकल के आएगा सेल्स, इसको पूरे को सॉल्व करेंगे माइनस, ये बनेगा, ठीक है ना। सेल्स में से जो भी है ये माइनस कर दो, क्या बच जाएगा आपके ओपनिंग स्टॉक, यही बनने वाला है। तो मैं ओपनिंग स्टॉक निकाल लेता हूं किसका, department A, department B, department C. Sir opening stock निकालने के लिए डिपार्टमेंट ए का क्या करेंगे हम, डिपार्टमेंट ए का मैंने ये चीजें ऊपर नहीं लिखना चाहिए, ये डिपार्टमेंट ए, डिपार्टमेंट ए का देख लेते हैं। हमारा opening stock is equal to sales क्या है डिपार्टमेंट का, शायद दस चार सौ, दस चार सौ माइनस परचेज क्या है, परचेज क्या है दस, और माइनस क्लोजिंग स्टॉक क्या है आठ सौ, तो दस चार सौ, दस चार सौ माइनस दस हजार माइनस आठ सौ, कितने बचे, माइनस दस हजार माइनस आठ सौ, ये चार सौ बच रहे तो अच्छा प्लस हो जाएगा ये, नहीं प्लस क्यों होगा, आप गड़बड़ तो नहीं कर रहे, ब्रैकेट बाहर कर दें, ये ब्रैकेट हटा देते हैं।
हम्म इसका राइट फॉर्मूला बना लेते हैं। ये बना दिया मैंने, ठीक है। सेल्स प्लस क्लोजिंग कितने थे, माइनस, तो ए का आ गया बारह सौ, बारह सौ यूनिट। सेम बी का निकाल लें, ओपनिंग स्टॉक। सर बी का कितना है बताते जाइए, आपके पास बुक है। 90 प्लस क्लोजिंग, क्लोजिंग 1200, परचेज 20,000, क्या आया 800 आ गया। सी का ओपनिंग स्टॉक, सेल्स कितने तीस छः सौ, तीस छः सौ, ओप और क्लोजिंग स्टॉक माइनस क्या आ गया 2000। यानी सर हमने ये निकाल लिया। अब शायद कुछ बच्चों को कंफ्यूजन होगा, इसमें थोड़ा टाइम हमने लिया है। पहले आप मुझे क्लियर कर दीजिए, आप सभी को क्लियर है जितने बच्चे लाइव दे रहे हैं। सर 30% कैसा है मैं अभी बता देता हूँ। पहले ये बताइए ओपनिंग स्टॉक समझ में आया, क्लियर है? बच्चे पूछ रहे हैं सर 30% कैसे आया, इसको फॉर्मूले में कट किया ना, इसको डिवाइड करके इनटू, आपको विजुअल होगा तो ये 30% आ गया। अब ये कैसे आया आपका सवाल होगा, तो ये यहाँ पे मैंने निकाल के दिखा दिया। सर ये कैसे आया 1370, ये भी मैंने यहाँ पे निकाल के दिखा दिया। ये इन सभी का क्या है सर, टोटल है। अब ये सभी कैसे आया, ऊपर भी मल्टीप्लाई करके मैंने दिखा दिया, ठीक है। चलिए अब आगे आ जाते हैं सर। आगे हमारा ओपनिंग स्टॉक का यूनिट पता चल गया। ओपनिंग स्टॉक पहले का है 1200, तो पहले का कोई बच्चा बताएगा, मैं पहले का करके दिखा दूँगा कैसे आएगा। पहले का आएगा सर, पहले का आएगा 1200, पहले का आएगा 1200 और मल्टीप्लाई बाय रेट, तो पहले का रेट है चौदह रुपये सत्तर पैसे, तो 1200 इंटू में चौदह पॉइंट सेवन, ये आ गया सत्रह छः सौ चालीस, सत्रह छः सौ चालीस। सेम ओपनिंग का भी पहले का स्टॉक का भी करके दिखा देता हूँ। दस हजार इंटू में चौदह पॉइंट सत्तर, तो दस हजार इंटू में चौदह पॉइंट सत्तर, तो एक लाख सैंतालीस। ऐसा ही क्लोजिंग का भी करके दिखा देता हूँ। क्लोजिंग कितना था 800 इंटू में चौदह पॉइंट सत्तर, तो 800 इंटू में चौदह पॉइंट सत्तर, ग्यारह ग्यारह हजार सात सौ साठ। क्लियर है? अब तो समझ में आ गया सबका, बस डेटा फिल करना है, जीपी निकालना है। अब सबका डेटा ऐसे बी का कर लें तो बी का आपने बताया था सर क्या आया है बी का, बी का आया है 800, तो 800 को मल्टीप्लाई करेंगे किससे, 800 को मल्टीप्लाई करेंगे 15.4, बारह तीन सौ, बारह पाँच सौ साठ, ठीक है। अब कर देते हैं ऐसे इसका बीस हजार इंटू में पंद्रह पॉइंट चार, तीन लाख आठ हजार। ऐसे ही किसका कर देते हैं हम, सी का कर देते हैं, पहले इसका भी निकाल लेते हैं। पंद्रह पॉइंट चार इंटू में क्लोजिंग बारह सौ, अठारह चार सौ अस्सी। अब आ जाते हैं तीसरे का, सी का यूनिट कितने हैं, तीस हजार, तीस हजार इंटू में सोलह पॉइंट अस्सी, सोलह पॉइंट एट, ये आ गया पाँच लाख चार हजार। सर ऐसे ही सोलह पॉइंट एट इंटू में चौदह सौ, ये आ गया तेईस, और इसका आया था दो हज़ार, तो दो हज़ार सोलह पॉइंट एट, तैंतीस हज़ार छः सौ, इनको प्लस कर दीजिए, तेरह, तेरह छः, सॉरी सत्रह छः सौ चालीस प्लस में बारह तीन सौ बीस प्लस तैंतीस छः सौ, ये आ गया तिरसठ पाँच सौ साठ। इनका टोटल यही होगा, आप चेक कर लीजिए, इनका टोटल यही होगा एक सैंतालीस, तीन लाख आठ हज़ार, पाँच लाख चार हज़ार, एक लाख सैंतालीस हज़ार, तीन लाख आठ हज़ार, पाँच लाख चार हज़ार, इसका टोटल यही होगा नाइन फाइव नाइन। अब इनका टोटल भी कर दो, सत्रह सॉरी ग्यारह सात सौ साठ, अठारह चार सौ अस्सी, तेईस पाँच सौ बीस, तिरपन सात सौ साठ, ठीक है। बाई साइड में क्या लिखेंगे, बाई साइड में आपका टू में आएगा ना, टू में जीपी आ जाएगा जो पूछा था। तो पहले का निकाल लेते हैं, इक्कीस चौरासी, इक्कीस चौरासी सौ प्लस ग्यारह सात सौ साठ, ये आ गया दो सौ तीस, एक सौ साठ, ये आ गया दो सौ तीस, एक सौ साठ, माइनस कर देंगे सत्रह चार छः सौ चालीस, दो सौ तीस, एक सौ साठ माइनस सत्रह छः सौ चालीस, इसमें करेक्ट का ऑप्शन नहीं दे रखा, माइनस एक सैंतालीस। अच्छा तो ये कितना आ गया? ये लॉस आ रहा है क्या? दो सौ तीस, एक सौ साठ माइनस छः सौ चालीस, पैंसठ, पाँच सौ बीस। ऐसे दूसरे का तिहत्तर, चौवालीस सौ प्लस तेईस, पाँच सौ बीस, ये सी का निकाल रहा हूँ। Seven five seven nine two zero, seven five seven nine two zero. कोई बच्चा बी का भी निकाल ले, फटाफट हो जाएगा। बच्चे जो लाइव में फटाफट मुझे बी का बता दे, मैं सी का निकाल रहा हूँ। छः सौ, ये आ गया दो सौ बीस, चेक करिएगा, दो सौ बीस, तीन सौ बीस, सी का है ये, ठीक है। वन टू थ्री, इसका बताइए, तिरतालीस बारह सौ। अभी तक टोटल नहीं कर पाए भाई, कल के क्लास में ऑफलाइन वालों बच्चों के पास मुझे कैलकुलेटर दिखना चाहिए। माइनस ये क्या आ रहा है, अब इसका टोटल कर दो, कितना आ गया टोटल? जीपी बताओ टोटल, इनका भी टोटल करके आप लिख लोगे। चौदह सैंतीस। अब एक चीज ध्यान दीजिए आप, ठीक है सर, ध्यान देने वाली बात क्या है, पहले यहां तक सबको समझ में आ गया एकदम अच्छे से, किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई दिक्कत है बता दीजिए। बता भी दिया था बच्चों ने, अंजलि ने बता दिया था, रिया ने भी बता दिया था, जीपी भी बता दिया, एक उनतीस तीन सौ साठ, ठीक है। चलिए यहां तक किसी का डाउट है, जो बच्चे लाइव क्लास में सारे हैं वो बता दे फटाफट यहां तक डाउट, तो फिर हम आगे का डिस्कशन करें।